हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके ही चैनल Amit LLB में। दोस्तों, आज हम CrPC के एक इम्पॉर्टेंट सेक्शन 406 की बात करेंगे। आखिर ये क्यों चर्चा में है, इसके पीछे का थोड़ा रीज़न जानते हैं। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि सुशांत सिंह ने जो सुसाइड किया था, जिसको लेकर रिया चक्रवर्ती से जो मॉडल थी उनकी गर्लफ्रेंड, उनसे जो पूछताछ चल रही है, तो इसमें बिहार पुलिस ने ये आग्रह किया था कोर्ट से कि जांच जो हो वो यहां से शुरू की जाए। लेकिन एक एडवोकेट है ऋषिकेश राय ने ये टिप्पणी की कि जो CrPC की धारा 406 है वो इन शक्तियों को बताती है कि हम किसी भी मामले की जांच को एक पुलिस स्टेशन से दूसरे पुलिस स्टेशन तक स्थानांतरित नहीं कर सकते। CrPC का सेक्शन 406 ये कहता है कि केवल मुकदमा और अपील को स्थानांतरित किया जा सकता है, लेकिन जांच को स्थानांतरित नहीं किया जा सकता। अब ये इसलिए नहीं है क्योंकि प्रथम सूचना रिपोर्ट रिमांड कोर्ट से अग्रसित की गई हो, इसलिए नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। 406 CrPC की ये शक्तियां निहित हैं कि केवल मुकदमा और अपील को स्थानांतरित किया जा सकता है, लेकिन जांच को स्थानांतरित नहीं किया जा सकता एक पुलिस स्टेशन से दूसरे पुलिस स्टेशन। जैसा कि आप सुन रहे होंगे कि बार बार यह आग्रह किया जा रहा है कि रिया चक्रवर्ती जो मॉडल हैं उनसे इन्वेस्टिगेशन जो हो वो बिहार पुलिस कर सके, क्योंकि उनके पिता ने FIR वहां पर दर्ज कराई है। तो प्रथम सूचना रिपोर्ट के आधार पर जांच वहीं पर होगी जिस पुलिस थाने में कराई गई, जहां की महाराष्ट्र पुलिस थाने में कराई गई थी। तो इन्वेस्टिगेशन की जो प्रोसेस है वो वहीं से चालू होगी। इसमें हमारे एक वरिष्ठ वकील न्यायमूर्ति राय ने रामचंद्र सागर बनाम तमिलनाडु सरकार के एक मामले, सुप्रीम कोर्ट 35 मामले का एक हवाला देते हुए कहा कि क्योंकि FIR या रिमांड रिपोर्ट को अग्रसित किया जाना ही नहीं होता, तो किसी भी मामले की जांच को स्थानांतरित नहीं किया जा सकता है, लेकिन मुकदमे और अपील को स्थानांतरित किया जा सकता है। 406 CrPC का 406 साफ साफ ये कहता है कि हम किसी भी मामले की जांच को स्थानांतरित नहीं कर सकते हैं।
अब बात यहां पर यह हुई कि बिहार सरकार सीबीआई को बराबर ये आग्रह कर रही है कि आप जांच अपने यहां अपने तरीके से कराएं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये CrPC के 406 का उल्लंघन है, क्योंकि उसकी जो सेक्शन 406 की जो शक्तियां हैं वो बहुत ही संकुचित है, निहित हैं। उसमें केवल आप मामले और मुकदमे की सुनवाई को स्थानांतरित कर सकते हैं, लेकिन आप जांच को स्थानांतरित नहीं कर सकते हैं। तो ये हमारा पूरा CrPC का सेक्शन 306 है, 406 सॉरी, और जो अभी तक इसकी सुनवाई चल रही है। अब आगे देखते हैं क्या होता है इस केस में। जैसे ही कोई इंपॉर्टेंट सेक्शन की बात होगी उस सेक्शन के बारे में हम डिटेल से जानेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर जरूर करिएगा और लीगल अवेयरनेस और लॉ से जुड़े हुए वीडियो, थ्योरी वीडियो अगर सीरियल से चाहते हैं तो हमारे चैनल से जुड़ जाइए। तब तक के लिए धन्यवाद।